सिवान जीने के मुफसिल थाना छेत्रि के निवासी अनाम अंसारी की पत्ती समीमा खातुन ने रविवार को दोपर खार हस्पीटल में एक साथ तीन बच्चों को जन्म दिया है तीनों बच्चों के नार्मल डिलेवरी हुई तीनों बच्चों में तीनों लड़किया है और तीनों बच्ची जन्म के बाद से स्वस्थ है जिने देखने के लिए दो बार से ही अस्पताल में लोगों के फिर लग रही है इस तरी रोग डॉक्टर नीटो शिंग ने बताया कि ऐसा किस बहुत कम देखने में आता है सिवान से काजल सिंग की रिपोर्ट डवलब हो चुका है कि एक साथ पांच, छे, चार, तीन, छे इतना का प्रशलन है बचचा बना सिवान में उसको अदम सपलता परो जाचा बच्छा दोनों को बचा करके रोडिश में वो गया ये एक बहुत लगती है मैला कितनी बच्चे जननल इनोगिया ? को तीनों बच्चे के साथ हैков श्रत गया? तीनों ये स्वस्त है hanno how lucky has such the patient मेरे हाथो दोरह यहां पर Siwan मैं फरस रहा है कि हम इन लो मेरे करने वाल है इलोग नावपाली जगा यहां पर आप पास मी हैं Siwan के वहां कहीं दाओं नावपाली से बिलोग है अब तीनों बच्चों की क्या इस्थिती है? तीनों ही सेफ है, तीनों मा के पास ही है उनको एडमिट करने की भूई कोई आपशकता नहीं पड़ी जैसे की पता चलता है कि बच्चे कम वजन के है तो लोग एडमिट करा देता है जैसे की बच्चे करने के शक्ता पड़ती है लेकिन इनको अब डॉक्तर माने उसको माते पास ही दिखाया है सिमान में यह पास में यह मेरे क्लेन करे बट उन्हों ने कहा कि नहीं बच्चे हो जच्चा दोनों सेफ है बच्चों की मा पहले भी आपी कोंडेक दी इनको बच्चे नहीं हो रहते हैं तो उसका ट्रीटमेंट भी यहीं किया गया है उसके बाद उनका डिलिवरी भी सफलता पुरूत इसे होस्पिटल नहीं हो रहे है जो कि हम ही लोग के मेडिसिन के द्वारा रूंस हमने दिया था और ट्रीकमेंट किया तो उससे रडुका है और देके बाद से बिलिवरी भी सब्सक्राइब करें और बिल आइकन पो दबाना ना भूले